सड़क से मलबा हटाने के लिए 118 दिनों से शेरघाटी नगर परिषद का चक्कर लगा रहे स्थानीय बाशिंदे। शेरघाटी शहर के काजी मोहल्ले में मुख्य सड़क पर गिरे कच्चे मकान के मलबे को हटाने के लिए स्थानीय बाशिंदे 118 दिनों से नगर परिषद कार्यालय का चक्कर लगा रहे हैं। सड़क पर कच्चे मकान की दीवारें गत 13 फरवरी को गिर गई थी। सड़क पर मलबे की मौजूदगी से एक ओर जहां वाहनों का आना जाना बंद है, वहीं मार्ग के समानांतर बहने वाली नाली में मलबे के जमा हो जाने के कारण नाली का पानी लोगों के घरों में घुस रहा है। इस सड़क से काजी मोहल्ला, गढ़, हटिया और सोनार टोली आदि मोहल्लों के लोग आना जाना करते हैं। शुक्रवार को भी मलबा हटाने की मांग को लेकर नगर परिषद कार्यालय पहुंचे स्थानीय नागरिकों की किसी जिम्मेवार पदाधिकारी से मुलाकात नहीं हुई। जन सरोकार से जुड़ी इस समस्या के प्रति परिषद कर्मियों की अनदेखी से क्रुद्ध एक नागरिक मोहम्मद सद्दन ने कहा कि कई बार कार्यालय आने के बावजूद यहां किसी से मुलाकात नहीं होती है। कार्यालय पहुंचे नागरिकों में मुजफ्फर कादरी, अकबर खान, ताबिश हसन, ख्वाजा फिरदौस, सैयद जूफी और सरवर इमाम आदि शामिल थे। इधर नगर परिषद के वाइस चेयरमैन चिंटू सिंह ने कहा है कि इस समस्या को लेकर नगर परिषद गंभीर है। 24 घंटे के भीतर मलबा हटाने का आदेश सफाई कर्मियों को दिया गया है।
सात दिनों से मैं यहाँ पे आ रहा हूँ। कार्यपालक पदाधिकारी जी से भी हमारी बात हुई थी, उन्होंने ये कहा था कि मंडे टू ट्यूसडे से इस मामले को कुछ हल करेंगे, लेकिन मंडे से ट्यूसडे से लेकर आज फ्राइडे हो गया, रेगुलर दौड़ रहे हैं, एक भी आदमी से यहाँ मुलाकात नहीं और एक भी आदमी का यहाँ से बात नहीं, कोई ऑफिस में रहता ही नहीं।